मेरे पास डेली यूट्यूब पर या फिर टेलीग्राम ग्रुप के अंदर बहुत से लोगों के मैसेज आते हैं कि सर हमने हमारी वेबसाइट पे 50, 60, 100, 200 आर्टिकल डाल दिए, बट हमारी वेबसाइट पे अभी भी जीरो ट्रैफिक, या फिर हमारे जो आर्टिकल है वो रैंक नहीं करते, तो इसका क्या रीजन है? तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पे 3 टिप्स बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप अपनी वेबसाइट को, चाहे आप किसी भी निश में काम करो, आप अपनी वेबसाइट को गूगल के फर्स्ट पेज पे रैंक कर सकते हो। और देखो, ट्रैफिक ना आने का सबसे बड़ा कारण है रैंक। अगर आप रैंक ही नहीं करोगे तो ट्रैफिक कैसे आए? तो आज मैं आपको यहाँ पे 3 टिप्स बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को एकदम लास्ट तक देखना। और जो हमारी थर्ड टिप है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप है, तो जो इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे उनको बहुत ही ज्यादा अमेजिंग इन्फॉर्मेशन इस वीडियो से मिलने वाली है। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि फ्यूचर में मैं आप सभी के लिए ऐसी प्रो ब्लॉगिंग टिप्स लेके आता रहूँ, ठीक है। और जिन लोगों ने अब तक हमारा फ्री प्रो ब्लॉगिंग कोर्स नहीं देखा तो इस कोर्स को भी जल्द से जल्द जाकर देख। तो अब मैं बिना टाइम वेस्ट करके आपको बता देता हूँ वो 3 टिप्स कौन सी है जिसकी मदद से आप अपनी वेबसाइट की रैंकिंग बढ़ा सकते हो और अपनी वेबसाइट पे मैसिव ट्रैफिक लेके आ सकते हो। देखो, जो टिप नंबर 1 है वो क्या है कि यहाँ पे आपने बहुत बड़ी गलती कर, जितने भी बिगिनर वो क्या करते हैं, तो आप सबसे पहले क्या करते हो, आप कीवर्ड रिसर्च कर लेते हो। कीवर्ड रिसर्च करने के बाद आप कंपटीशन चेक कर लेते हो कि लो कंपटीशन, आप डायरेक्ट आर्टिकल लिखना स्टार्ट कर देते हो। ये आपकी सबसे बड़ी गलती, आपको ऐसा कभी भी नहीं करना। अब मैं आपको बताता हूँ ऐसा क्यों। अब जैसे मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ, अब मैंने यहाँ पे जो सारी चीज चेक कर ली कि भाई ये कीवर्ड मिल गया, इस कीवर्ड पे लो कंपटीशन है, क्या मैं डायरेक्ट लिखना स्टार्ट कर दूंगा? नहीं, मैं क्या करूंगा, मैं पहले जो टॉप 10 आर्टिकल्स है उनको एनालाइज करूंगा। देखो, जो टॉप 10 आर्टिकल है गूगल ने इनको जो टॉप 10 पोजिशन पर रखा है किसी रीजन की वजह से रखा हो। इन आर्टिकल्स के अंदर ऐसा है, कुछ है जो बाकी आर्टिकल्स के अंदर नहीं, तो हमें भी अपने आर्टिकल के अंदर वही यूनिकनेस, कुछ ऐसी स्पेशलिटी चाहिए जिस वजह से हम फर्स्ट पेज पे रहें। तो वो स्पेशलिटी लाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो टॉप 10 आर्टिकल्स हैं हमें उनको एक बार चेक करना पड़ेगा, उनकी स्ट्रक्चर कैसी, ठीक है। यहाँ पे हमें क्या चेक करना है, स्ट्रक्चर चेक करनी है आर्टिकल की। तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ और जो हमारा सेकंड आर्टिकल है उसको भी ओपन कर लेता हूँ। कोरा को हम ओपन नहीं करेंगे, जो थर्ड आर्टिकल है उसको भी मैं ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे चेक कर लेता हूँ इसकी स्ट्रक्चर कैसी है। स्ट्रक्चर कैसे पता लगी कि टेबल ऑफ कंटेंट्स। देखो, मैं आपको एक और चीज बता देता हूँ, गूगल कभी भी हमारा कंप्लीट आर्टिकल नहीं पढ़ता। गूगल सिर्फ हमारे आर्टिकल की स्ट्रक्चर देखता है, यानी H2 S3 headings के हिसाब से वो बताता है कि आर्टिकल परफेक्ट है या नहीं, ये जो टॉपिक यूजर ने सर्च किया है वो उसके इन डेप्थ में है या नहीं, ठीक है, वो सारी इंफॉर्मेशन कवर कर रहा है फिर नहीं कर रहा। देखो, हमने यहाँ पे हेडिंग्स देख ली, can you start blogging with your phone, problem you may face while blogging from your phone, what about the benefits of, ठीक है, mobile blogging, what is the best platform for blogging by phone, how to create a blog on mobile, which phone is best for blogging. अब हमने देख लिया जितनी भी हेडिंग है वो सारी मोबाइल ब्लॉगिंग से रिलेटेड है। यहाँ पे एक भी ऐसा टॉपिक नहीं है जो हमारे टॉपिक से बाहर जा रहा है। अब कुछ लोग क्या करते हैं, अपने आर्टिकल को बड़ा बनाने के चक्कर में क्या ऐड कर देंगे, how to start blogging. अरे भाई, यूजर ने ये चीज सर्च ही नहीं की how to start blogging, उसने डायरेक्ट क्या सर्च किया कि उसको मोबाइल से ब्लॉगिंग करनी है तो वो कैसे कर सकता है। तो आप सिर्फ उसी टॉपिक में कवर करो, चाहे आपका आर्टिकल 500 वर्ड का बनना है, उसी टॉपिक के अंदर रहो, टॉपिक से बाहर कोई भी हेडिंग ऐड मत करो, टॉपिक से बाहर मत जाओ कभी, ठीक है। अब यहाँ पे हम नेक्स्ट आर्टिकल को चेक करते हैं, ठीक है। विकी हाउ का ये आर्टिकल है, blog by email on your smartphone, ठीक है। ये इन्होंने स्टेप बाय स्टेप बताया, तो इतना ही ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है। अब नेक्स्ट आर्टिकल को चेक करते हैं, टाइप ऑफ मोबाइल ब्लॉग्स, ठीक है।
Apps for mobile blogging, okay. Next heading है टिप्स फॉर मोबाइल ब्लॉगिंग, ठीक है ना, टिप्स वगैरह दे दी, ठीक है। इसने इतने ज़्यादा इन डेप्थ यहाँ पे हर चीज़ कवर नहीं की है, ठीक है, डिटेल आर्टिकल नहीं लिखा है, पर जो हमारा फर्स्ट वाला आर्टिकल है वो फुली डिटेल आर्टिकल। अब हमें यहाँ से एक आइडिया मिल जाना चाहिए कि हमें किस तरीके का आर्टिकल लिखना है, हमारे आर्टिकल के अंदर क्या क्या हेडिंग्स कवर करने हैं। अब यहाँ पे लोग क्या करेंगे, मैंने जो आपको चीज़ बताई, आप लोग क्या करेंगे, डिटो कॉपी हेडिंग्स को कॉपी पेस्ट कर देंगे अपने आर्टिकल, सेम हेडिंग को यूज कर लेंगे, ऐसा नहीं कर, ठीक है। हेडिंग्स देखो, ये जैसे ये है can you start blog with your phone, इसकी जगह आप इसको थोड़ा सा रिवर्स करके कोई दूसरी हेडिंग लिख, जैसे how to start blog with your phone, ठीक है, इस तरीके से आप यहाँ पे लिख सकते हो। यहाँ पे जैसे ये है दूसरी हेडिंग है problem you may face while blogging from your phone, यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे आप लिख सकते हो, तो आप यहाँ पे लिख सकते हो what problem you can face while you do blogging through your mobile, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पे हेडिंग चेंज कर सकते हो, मीनिंग दोनों का सेम ही है बट हेडिंग चेंज कर ली, ठीक है। तो इस तरीके से आपको अपनी हेडिंग्स रखनी है और साथ ही साथ आपको कुछ यहाँ पे एडिशनल हेडिंग भी ऐड करनी है। देखो हम ये वाली हेडिंग्स तो ऐड करेंगे ही करेंगे, साथ में कुछ एडिशनल हेडिंग्स भी ऐड करेंगे जिससे गूगल को लगेगा कि हमारे आर्टिकल के अंदर कुछ ज्यादा इंफॉर्मेशन है। अब वो एडिशनल हेडिंग क्या होगी, हम दूसरे आर्टिकल से हेडिंग उठाएंगे या फिर हम जो पीपल आल्सो आस्क में जो क्वेश्चंस हैं उनको हेडिंग में ऐड करते हैं। इससे क्या होगा, हमारे आर्टिकल के अंदर 10-15 जो परसेंट इंफॉर्मेशन है वो ज्यादा ही होगी फर्स्ट वाले आर्टिकल के मुकाबले। तो इससे क्या होगा, हमारा आर्टिकल इससे ज्यादा मोर इंफॉर्मेटिव होगा, तो हमारे चांस है कि हम फर्स्ट पेज पे रैंक करें। पहली चीज तो आपको ये कर। अब जो दूसरी चीज है, जो दूसरी मिस्टेक आप करते हो, वर्ड काउंट। आर्टिकल का वर्ड काउंट मोस्ट इंपोर्टेंट है, इस चीज के ऊपर आप ध्यान नहीं देते। अब मान लो एग्जाम्पल के साथ मैं आपको बताता हूँ, फर्स्ट पेज में जितनी भी वेबसाइट है सभी ने 2000 प्लस वर्ड का आर्टिकल लिखा, ठीक है, और आप वही इस सेम टॉपिक के ऊपर आप लिख देते हो 1500 वर्ड का आर्टिकल, क्या आप रैंक करोगे? आपके यहाँ पे 80% चांस है कि आप रैंक नहीं करोगे और 20% चांस है कि आप रैंक कर जाओ, ठीक है, 80% चांस है कि रैंक नहीं करोगे। तो आपको क्या करना है, अगर फर्स्ट पेज पे जितनी भी वेबसाइट है पहले उनका वर्ड काउंट देख लो, कितने वर्ड का उन्होंने आर्टिकल लिखा। अब आपने देख लिया कि सभी ने 2000 वर्ड प्लस का लिखा, तो आपको भी 2000 वर्ड प्लस का आर्टिकल लिखना पड़ेगा, तभी आपके चांस है कि आप फर्स्ट पेज पे रैंक करो, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज है, नोट कर लो इसको, ठीक है। अब जो यहाँ पे थर्ड पॉइंट है वो है मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, और वो है टॉपिकल अथॉरिटी, ठीक है। टॉपिकल अथॉरिटी का मतलब है अपने फील्ड के पक्के खिलाड़ी बनना। अब मैं आपको एक एग्जांपल के साथ बताता हूं। मान लो आपने अपनी वेबसाइट, न्यू वेबसाइट स्टार्ट और आपने एक आर्टिकल लिखा how to start blogging, क्या आप इस कीवर्ड पे रैंक करोगे? 100% चांस है कि आप यहाँ पे रैंक नहीं करोगे, 100%। क्यों? क्योंकि एक आर्टिकल से गूगल को कुछ भी नहीं पता लग रहा आपके आर्टिकल के बारे में, आपकी वेबसाइट के बारे में। अगर आप वहीं पे आपने एक और आर्टिकल लिखा, ठीक है, best domain and hosting at cheap price, अब ये जितने भी आर्टिकल है किससे रिलेटेड है, ब्लॉगिंग से रिलेटेड। अब अगर आप इन सभी को आपस में इंटरनल लिंक कर दो, how to start blogging वाले को इसके साथ इंटरनल लिंक कर दो, आपस में सभी को इंटरनल लिंक कर दो, तो क्या अब आप इस फर्स्ट वाले आर्टिकल को रैंक करवा सकते हो? चांस है। अब आपके 30 से 40% चांस है आप रैंक कर सकते इस कीवर्ड के ऊपर।
और मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, टॉपिकल अथॉरिटी बैकलिंक से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है। टॉपिकल अथॉरिटी क्या है, एक टॉपिक को बिल्कुल डिटेल में कवर करो, एक टॉपिक से रिलेटेड 50 से 60 आर्टिकल लिख डालो। मान लो आप यहाँ पे ब्लॉगिंग के ऊपर हो या फिर आप यहाँ पे काम कर रहे हो यहाँ पे हेल्थ के ऊपर, आप यहाँ पे हेल्थ में काम कर रहे हो जूस के ऊपर, ठीक है, आपको यहाँ पे रैंक करना है। तो एक जूस का आर्टिकल लिखने से तो आप रैंक करोगे नहीं, आपको क्या करना पड़ेगा, जूस से रिलेटेड आपको 50 आर्टिकल लिखने पड़े, तब जाके आप जूस वाले जो कीवर्ड्स हैं उन पे फर्स्ट पेज पे रैंक करो। अब ऐसा होता क्यों है, क्योंकि देखो एक आर्टिकल से गूगल नहीं पता लगा सकता आप एक्सपर्ट हो उस फील्ड के अंदर या एक्सपर्ट नहीं। जब आप 50 आर्टिकल लिख देते हो और गूगल आपकी वेबसाइट पे आता है, एक आर्टिकल से दूसरे आर्टिकल पे, फिर तीसरे पे, फिर चौथे आर्टिकल पे, ऐसे जाता है, जो गूगल के क्रोलर है वो जाते हैं, तो उनको एक आइडिया मिल जाता है कि आपने जूस वाला जो निश है ना उसको बिल्कुल डिटेल में कवर किया, एक एक चीज को, एक एक कीवर्ड को डिटेल में कवर किया है। तो वहां से गूगल के पास एक साइन जाता है कि जो वेबसाइट है ये जूस के अंदर एक्सपर्ट है, जूस निश के अंदर एक्सपर्ट है, तो इसको रैंक करवाना चाहिए। तो आपके मैक्सिमम आर्टिकल्स है गूगल के फर्स्ट पेज पे रैंक करना स्टार्ट कर देंगे। अब ये जो टॉपिकल अथॉरिटी का केस है कुछ केसेस में फेल भी हो जाता है, ठीक है, कुछ केसेस में फेल भी हो जाता है। क्यों? मान लो आपने यहाँ पे एक हाई कीवर्ड डिफिकल्टी वाला कीवर्ड ले लिया, जैसे मैंगो जूस बेनिफिट, मैंने एक कीवर्ड दे दी, मैं इस कीवर्ड पे रैंक करना चाहता हूँ। अब मैंने देखा कि सभी वेबसाइट है उन सभी की डोमेन अथॉरिटी सेम है, इसकी 82 है, इसकी 83 है, इसकी 81 है, इस तरीके से सभी की मतलब एक तरीके से सेम डोमेन अथॉरिटी है। तो अब गूगल कंफ्यूज हो जाएगा और सभी की टॉपिकल अथॉरिटी भी बनी हुई है, तो अब गूगल कंफ्यूज हो जाएगा किस वेबसाइट को रैंक करना है। अब यहाँ पे डिसीजन लेने के लिए गूगल अब क्या चेक करेगा, वो चेक करेगा बैकलिंक। तो अब गूगल बैकलिंक के हिसाब से रैंकिंग डिसाइड करेगा फिर कि किस वेबसाइट के पास high quality do follow backlink. अब देखो आपको ये काम नहीं करना कि स्टार्टिंग में जब आप नई वेबसाइट स्टार्ट करो स्टार्टिंग में बैकलिंक बनाना स्टार्ट कर दो, ये 99% बिगिनर यही गलती कर। आपने आज नई वेबसाइट बनाई, पहला आर्टिकल लिखा, उसी के ऊपर बैकलिंक बनाना स्टार्ट कर दी, ऐसा कभी भी मत करना। बैकलिंक कब बनाना है, जब आप एक हाई कंपटीशन वाले कीवर्ड पे रैंक करना चाहते हो तब उसके ऊपर आपको बैकलिंक बनाना। और जब आप इजी कंपटीशन वाले कीवर्ड्स पे काम करते हो ना तो वहां पे आप ऑटोमेटिकली रैंक कर सकते हो with the help of topical authority. और 2023 के अंदर टॉपिकल अथॉरिटी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर होने वाला रैंकिंग के लिए, ठीक है। तो आप इन तीनों चीजों को अप्लाई करके अपने आर्टिकल को फर्स्ट पेज पे रैंक करवा सकते हो। अगर आपने इन तीनों चीजों को अप्लाई कर लिया तो इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता आप कैसा लिख रहे हो, आपको कैसा लिखना आता है, आपने एसईओ कैसा किया, एसईओ आपने थोड़ा बहुत भी किया रैंक मैथ की हेल्प से, आप तब भी रैंक कर जाओगे। और आगे मैं एसईओ के ऊपर भी एक डिटेल वीडियो लेके आने वाला हूँ कि आप अपने आर्टिकल का एसईओ कैसे कर सकते हो। तो अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, और जिन लोगों ने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि फ्यूचर में मैं आप सभी के लिए ऐसी अमेजिंग वीडियो लाता रहूंगा। और जिन लोगों ने अब तक हमारा प्रो ब्लॉगिंग कोर्स नहीं देखा इस कोर्स को भी देख लो, और यहाँ पे और भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन और वीडियोस हैं जिनको आप चेकआउट कर सकते हो हमारे चैनल पे। Thank you, मिलते हैं अगली वीडियो।